बेरोजगार संघ के जो लोग हैं वो लगातार धरने पर बैठे हैं और काफ़ी दिन गुजर गए हैं। पुलिस ने लाठीचार्ज भी किया, पत्थरबाजी, बहुत सारी चीज़ें हुई है। लगातार मुख्यमंत्री इस पर बयान भी दे रहे हैं। उनका कहना है कि हम लोग सारी मांगे मानने को तैयार हैं, लेकिन बच्चे अलग-अलग अंदाज में, अलग-अलग रूप में अपनी मांग लगातार रख रहे हैं, धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, एग्जाम तक छोड़ रहे हैं। और हमने वो काम किया है जो 20 साल में कोई भी सरकार नहीं कर पाई है, लेकिन उसके बावजूद भी हमारा विरोध हो रहा है। जब मुख्यमंत्री जौनसार में गए, उनको काले झंडे दिखाए गए, लेकिन इस चीज़ को मानने के लिए तैयार नहीं है। तो इनसे बात करते हैं, जो मुख्यमंत्री ने कहा है जौनसार के लिए, और जो मुख्यमंत्री लगातार कह रहे हैं कि 20 साल से जो मुख्यमंत्री काम नहीं कर पाए वो हमने कर दिखाया है। यहाँ तक कि जो नेता थे बीजेपी के, उनको भी हमने जेल में भेजने का काम किया है।
कि अरे भाई विरोध किस बात का? क्या इस बात का विरोध है क्या कि 22 सालों में जो प्रश्न मेरे मन में आ रहे हैं कि 22 सालों में उत्तराखंड राज्य को बने हुए हो गए, क्या किसी मुख्यमंत्री ने नकल करने वालों को अभी तक जेल की सलाखों के पीछे डाला क्या?
देखिए, मैं <clears throat> मुख्यमंत्री को ये बताना चाहूँगा आपके माध्यम से कि वाकई में जो आज तक 20 साल में नहीं हुआ वो आपके कार्यकाल में हो रहा है। इतनी नकल माफियाओं के नाम जो उजागर हुए हैं, बिल्कुल इसकी हम सराहना करते हैं। लेकिन आप जो ये बार-बार कहते हैं कि हम कानून ला चुके हैं और इसके बाद अब हम भ्रष्टाचार नहीं करेंगे, तो मुख्यमंत्री धामी जी, हम आपसे ये प्रश्न करते हैं कि आपका जो आपका जो कानून था वो दस ग्यारह तारीख को लागू हो गया था, लेकिन ग्यारह तारीख की क्या उसमें ये प्रावधान नहीं था कि इसके बाद की जो परीक्षाएं होगी, ध्यान से सुनना, इसकी बाद की जो परीक्षाएं होगी क्या उसमें लागू होगा या नहीं? यदि हाँ है तो जो बारह तारीख की परीक्षा थी उसमें वो नकलची अभ्यर्थी क्यों बिठाए गए? सबसे पहला बड़ा प्रश्न ये है। यदि आप में वो भ्रष्टाचार के खिलाफ है, यदि वो भ्रष्टाचार रोकने के लिए है, तो जो चौवालीस अभ्यर्थी थे जिनके नाम उजागर हो चुके थे, तो क्यों उनको उनको मतलब वहाँ बिठाने की कोशिश, मतलब उन्हें इजाज़त दी गई परीक्षा देने की? दूसरी कोई दूसरा चीज़ यहाँ से ये निकल कर आती है कि यदि ये ये बोलते हैं कि इसकी विज्ञप्ति या इसकी डेट पहले डिसाइड हो गई थी, तो डिसाइड तो सारे पेपरों की डेट हो गई, तो क्या ये कानून उसमें किसी भी चीज़ उसमें लागू नहीं होगा? ये प्रश्न यहाँ से बहुत बड़े निकल कर आते हैं। तो ये जो जितने भी सरकार की जो जुमलेबाजी चल रही है उससे सभी युवा परिचित है और पूरा परिदेश परिचित है कि ये जुमलेबाजी की जा रही है। और जो कानून है वो सिर्फ एक का मतलब हमारे आंदोलन को दबाने के लिए या जनता को गुमराह करने के लिए है। यदि आपका कानून हम सराहना करते हैं उस कानून की, वाकई में ठीक बहुत बड़ा कदम है, लेकिन प्रश्न, हमारा प्रश्न यही है कि उनको क्यों बिठाया गया फिर? क्या आपके ऊपर उस चीज़ का दबाव था कि आयोग के जो अधिकारी पदाधिकारियों ने उन्होंने बीस-बीस लाख रुपए ले रखे, तीस-तीस लाख रुपए ले रखे, क्या उस चीज़ का दबाव था या उन लोगों का दबाव था कि हमें हमने बीस लाख रुपए दे रखे तो हमें बिठाना ही चाहिए? ये प्रश्न, ये एक बहुत बड़ा प्रश्न निकल कर आता है। इसमें जांच का विषय है कि इसको मतलब समझने की ज़रूरत है।
आपने कौन सा एग्ज़ाम दिया है अभी जो फिलहाल आपने एग्ज़ाम
देखिए, हम 2012 का मेरा इंटर है, तेरह का मेरा इंटर है, उसके बाद से हम लगातार उत्तराखंड के जितने भी एग्ज़ाम है उसकी तैयारी कर तैयारी कर रहे हैं।
एग्ज़ाम तैयारी?
और उसके बाद जितने भी जब हम एलिजिबल हो गए उत्तराखंड के परीक्षा देने के लिए, तो लगातार हम परीक्षाएं देते आ रहे हैं। और अभी हाल ही में हमने बीपीडीओ बीपीडीओ का बीडीओ बीपीडीओ का दिया था, उसमें धांधली पाई गई, और लोअर पीसीएस पीसीएस का दिया था, उसमें धांधली पाई गई। लगातार जो एग्ज़ाम मतलब निकाले गए हैं सरकार के द्वारा उसको।
अच्छा, आप इस बात से संतुष्ट हैं जो कानून सरकार लेकर आई है कि वो कह रहे हैं कि हम सख्त कानून लेकर आए हैं, जो अधिकारी पाए जाएंगे उसमें जेल भेजेंगे हम लोग, और जो छात्र भी उसमें शामिल होगा उसको भी हम जेल भेजने का काम करेंगे, तो आप इससे सहमत हैं इस कानून से?
किसने भारत का सबसे कठिन कानून बनाया? कौन सी सरकार है जिसने आज इस नकल के क्षेत्र में अपराध करने वालों को, नकल में पकड़े जाने वालों के लिए दस साल की सजा का प्रावधान, उम्र कैद की सजा का प्रावधान, उसकी सारी संपत्ति जब्त करने का प्रावधान, और जो पकड़ा जाएगा भाइयों बहनों, वह जो परीक्षा में भाग लेने वाला परीक्षार्थी होगा, अगर वह पकड़ा जाएगा तो उसको आगे चलकर दस वर्षों तक किसी भी परीक्षा में भाग लेने का कोई अवसर प्राप्त नहीं होगा भाइयों बहनों।
मैं वही तो क्वेश्चन कर रहा हूँ। मुख्यमंत्री जब कालसी में गए थे, उनका बयान था कि आज के बाद ये भ्रष्टाचार नहीं होगा, तो और उसी अगले दिन दो मामा भांजे उसमें पकड़े जाते हैं और उन्हें अगले दिन पेपर में क्या आता है कि जो ये पकड़े गए अभ्यर्थी है उनको परीक्षा देने की इजाज़त दी गई है।
ठीक है, ठीक है।
तो यहाँ से यही तो प्रश्न मैं आ, आ, उनसे कर रहा हूँ, आपके माध्यम से उन सरकार से पूछना चाहता हूँ कि वो कानून किसके लिए है फिर? जब आप उन नकलचियों को परीक्षा में बैठने की इजाज़त दे ही रहा है तो वो कानून किस बात का है, किसके लिए है, वो कब से लागू होगा?
आपने तो कह, आपने तो वहाँ ये कह दिया था कि उम्र कैद की सज़ा है, दस साल की सज़ा है और जुर्माना है, लेकिन उसमें क्यों लागू नहीं हुआ? और यदि पटवारी परीक्षा में ये लागू नहीं होता, ये उसके बेस, उसके क्या बेसिस है, या यदि वो ये बोलते हैं कि इसकी विज्ञप्ति पहले निकल गई या इसकी परीक्षा की डेट पहले निकल गई, तो परीक्षाओं की डेट तो सारी निकल चुकी है।
एक सवाल और भी है मेरा कि पटवारी को लेकर आप क्या कहते हैं, क्योंकि कुछ संशय लगाए जा रहे हैं, सरकार ने हालांकि एक व्यक्ति उसमें जेल भेज दिया है जो सोशल मीडिया में किसी ने पोस्ट किया था कि आ, इसमें धांधली हुई है, लेकिन सरकार उसमें सफाई दे रही है ऐसी कोई धांधली नहीं हुई और एग्जाम बहुत अच्छे तरीके से और सेफ्टी जोन में किया गया और कैमरों की नज़र में एग्जाम हुआ है। इस पर आप क्या कहते हैं?
देखिए, अभी वो जांच का विषय है, उसमें पूरी तरह से पुष्टि नहीं हुई कि वो चीज़ गलत थी या सही थी, उसके ऊपर मैं अभी कमेंट नहीं करना चाहूँगा। लेकिन पटवारी परीक्षा की जो जिस जो हमने विरोध करा है वो हम इस बेसिस पे कर रहे थे।
अब जो अब जो छात्र बैठे हैं यहाँ पर वो किस चीज़ का विरोध कर रहे हैं? सरकार तो आपकी सारी मांगे मान रही है। आ, एक सीबीआई की मांग थी आपकी, वो उत्तराखंड में आ, जो धामी जी हैं उन्होंने कहा कि ये हाई कोर्ट अगर कहता है तो हम सीआईबी सीबीआई की जांच भी कराने के लिए तैयार हैं, लेकिन हाई कोर्ट नहीं कहता है तो हम ये नहीं कर सकते हैं। तो ये दो चीज़ें हैं, अब क्या कहते हैं आप लोग, क्या क्यों बैठे हैं आप अब यहाँ पर, क्यों सारी मांगे मान रहे हैं?
देखिए, ये तो कहने वाली बात है। हाई कोर्ट किस चीज़ को इजाज़त देता है? न्याय के लिए। हम न्याय के लिए सीबीआई की मांग करें तो मुझे नहीं लगता हाई कोर्ट इसमें मना करेगा। वो जो आप मना की बात करें वो भुवन कापड़ी जी की एक रिट थी, उसके लिए उन्होंने बोला कि अभी एसटीएफ की जांच हो रही है, उसमें उन्होंने मना करी थी। दूसरी चीज़ ये निकल कर आती है कि जो आपका प्रश्न था कि मुख्यमंत्री तो हमारी सारी मांगे मान रहे हैं। मैं आपको बताना चाहूँगा कि बॉबी भाई की रिहाई थी हमारी, वो मांग नहीं मानी गई, अभी तक बॉबी भाई आए नहीं। दूसरी चीज़ हमारी सीबीआई की मांग थी, सीबीआई अभी तक आई नहीं। तीसरी चीज़ हमारी ये थी कि पटवारी जो परीक्षा है वो थोड़ी स्थगित करी जाए, वो नहीं मानी, क्योंकि हम इसके लिए इसलिए स्थगित कर रहे थे कि बेरोजगार जो छात्र है वो एकदम हाउत हो चुका था और बिल्कुल उन्होंने एकदम नज़दीक में परीक्षा की डेट दे दी, जिसलिए युवा बिल्कुल मानसिक रूप से परीक्षा के लिए तैयार नहीं था और जांचें उसमें चल रही थी लगातार, मतलब गिरफ्तारियां हो रही थी, इसलिए जो मनोबल था वो कम, बिल्कुल कम हो चुका था छात्रों का। इसलिए हम ये कह रहे थे कि मिस्टर धामी जी, मुख्यमंत्री धामी जी, धाकड़ धामी जी, इसको थोड़ा आप पोस्टपोन कर दीजिए, अभी जांच चल रही है, जब तक जांच चलती है इसमें कुछ इसकी पूरी तरह से सफाई नहीं हो पाती उस तब तक इसको लिए मतलब अंकुश लगा दो इसके लिए।
वो तो कह रहे हैं कि भैया आप धरना प्रदर्शन ना करो, धारा 144 लगाई गई है, आप अपने एग्जाम की तैयारी करो, जो पटवारी का अभी हुआ है। आप लोग लगातार सड़कों पर उतर गए, और मांगे तो मानने वाली बात पहले कही थी मैंने आपको। तो आपने कहा कि लोग न, लड़के नर्वस हैं, एग्जाम नहीं दे पाएंगे। तो क्या बिल्कुल बॉबी का एक तो मांग बॉबी वाली बात कही आपने, और दूसरा 144 पर क्या कहेंगे, एक सौ धारा चौवालीस जो लगाई है गवर्नमेंट ने, आप उठ ही नहीं रहे यहाँ से।
देखो, एक सौ चौवालीस जो धारा लगाई गई है वो बिल्कुल इससे साफ जाहिर होता है कि वो मतलब आंदोलन को स्थगित करने की उनकी प्रक्रिया है, एक रणनीति है। लेकिन आज ये आंदोलन, ये उत्तराखंड का ही आंदोलन नहीं बल्कि ये पूरे देश का आंदोलन बन चुका है, क्योंकि ये न्याय के लिए हुंकार लगा रहा है। इसलिए हम सत्याग्रह के माध्यम से, शांति और सत्य के माध्यम से अपनी मांगों को मनवा रहे हैं और इसमें जिस हद तक भी हमें जाना पड़े हम जाएंगे। और ये जो हमें शक्ति देता है, हम इस स्थली में जो मूर्तियां हैं, हमारे महापुरुष, हमारे राज्य आंदोलनकारी, ये हमें प्रेरणा देता है और इसके लिए हम सक्षम हैं और जब तक हमें मतलब हमारी ताकत रहेगी हम लड़ते रहेंगे।
अच्छा, अ, कुछ अंदरूनी बातें ये भी कही जा रही है कि जो छात्र छात्राएं हैं वो ज़्यादातर जो धरना प्रदर्शन कर रहे हैं तो जौनसार से जुड़े हुए जो बच्चे हैं वो ज़्यादातर हैं यहाँ पर, खुले मंचों तक कहा जा रहा है। ये कितनी सच्चाई है इसमें? क्या उत्तराखंड के सभी जिलों से बच्चे आ रहे हैं कि सिर्फ जौनसार पर ज़्यादा प्रेशर है? क्योंकि काले झंडे जब से मुख्यमंत्री को दिखाए गए जौनसार में, तब से ये बात ज़्यादा बाहर आ रही है।
देखिए, ये भ्रमित करने के लिए है सरकार द्वारा या किसी बीजेपी के कार्यकर्ताओं द्वारा प्रोटेस्ट चलाया जा रहा है ताकि लोगों को दबाया जा सके, लोगों तक ये मैसेज पहुंचाया जा सके कि धरने की जो वो है वो कम हो सके, रूपरेखा वो कम हो सके। उन्होंने तो ये तक निकाल दिया था पेपरों में कि धरना स्थगित हो गया, बेरोजगार संघ से हमें हमारे पास मिलने आ चुका और उनकी हमें सारी मांगे मान दी गई, जिसका खंडन बेरोजगार के जो हमारे पदाधिकारी उनसे मिलने गए उन्होंने भी किया, हमने भी किया कि भाई वो हम, हम हमसे रिलेटेड कोई थे ही नहीं। तो इस तरह के कई प्रोटेस्ट चलाए गए हैं, पेपरों के माध्यम से नहीं, सोशल मीडिया के माध्यम से या उनके कार्यकर्ताओं के माध्यम से बहुत प्रोटेस्ट चलाए जा रहे हैं कि जो मतलब ये आंदोलन दबा रहे हैं, लेकिन ये आंदोलन दबने वाला नहीं है।
आगे की क्या रणनीति है आप लोगों की? किस आ, कौन ये दो मुद्दे, दो तीन मुद्दे तो आपने बता दिए हैं, लेकिन आने वाले समय में आपका संघ क्या करने जा रहा है? क्या और ज़्यादा विरोध बढ़ेगा या फिर ये कहीं ना कहीं जो सीबीआई की मांग है आपकी वो तो आप मांग ही रहे हैं, आगे क्या रणनीति है आप लोगों की?
बस यही रणनीति है कि हमारे पहले बॉबी पंवार जी जो हमारे अध्यक्ष हैं, हमारे सूत्रधार हैं, उन्हें रिहा कर दें, क्योंकि उसके बाद ही हम रणनीति कुछ मजबूत बना पाएंगे, क्योंकि भ्रष्टाचार
इसलिए तो सरकार उनको छुड़वा नहीं रही, छोड़ नहीं रही है,
वही तो मैं कह रहा हूँ, मैं बार बार वही तो कह रहा हूँ कि
फिर सड़कों पर आ जाएंगे आप, वो सारी मांग मान रहे हैं आपकी, उसके बावजूद भी आप नहीं मान।
बिल्कुल सरकार का यही प्रोटेस्ट है कि उसको मतलब आंदोलन को कैसे स्थगित किया जाए, कैसे कम किया जाए। इसीलिए हमारे नेतृत्व को बंद किया गया। हमारे तेरह पदाधिकारी जो उनको लगता था कि ये इनके इसके सूत्रधार हैं, उसको जेल भेजा गया। सोशल मीडिया के माध्यम से ये फैलाया गया कि यहाँ पर सभी मांगे मान दी गई है, धरना स्थगित हो गया है। इस तरह के प्रोटेस्ट जो चलाए जा रहे हैं ये बिल्कुल इससे साफ जाहिर होता है कि धरने को कम करने के लिए
अच्छा, रात में क्या हुआ? एसडीएम साहब आए थे और कुछ लोग बच्चों के यहाँ पर नाम भी लिखे गए हैं, वो क्या बात कह रहे थे? धारा 144 की बात बता रहे थे। उसके जवाब में हालांकि कुछ बच्चों ने कहा कि सीएम प्रोग्राम कार्यक्रम कैसे कर सकते हैं कहीं पर भी, या कोई भी कार्यक्रम देहरादून में कैसे हो सकता है?
देखिए, धारा 144 की जहाँ तक बात है, यदि वो हमारे लिए भी लागू है तो सीएम के लिए भी लागू होनी चाहिए। तो अपने प्रोग्राम तो वो कई जगह कर रहे हैं और हमारे लिए ये कह रहे हैं कि धारा 144 है, कहाँ का न्याय है? दूसरा चीज़ आपने पूछी कि यहाँ पे जो लोग आए थे हम, हमें मिलने के लिए, तो ऐसे कई बार आ चुके हैं और प्रोटेस्ट बड़े बड़े अधिकारी दबाव मानसिक रूप से, शारीरिक रूप से हमें मतलब तनाव में लिया जा रहा है कि ये धरना किस तरह ये स्थगित हो।
बड़े बड़े अधिकारी आए।
लेकिन मैं बार बार बताना चाहूँगा, आपके माध्यम से उत्तराखंड को भी बचाना चाहूँगा, बताना चाहूँगा कि ये आंदोलन तब तक स्थगित नहीं होगा जब तक हमारी मांगें नहीं मानी जाएगी। और हम की हमारी जो आगे की रणनीति है, पहले बॉबी भाई की रिहाई है, उसके बाद सीबीआई मांग जोर शोर से फिर से उठेगी।
हम्म, आपका नाम क्या है?
अनिल नेगी, चकराता से।
कहाँ से हैं आप? चकराता से। आप लोगों के ऊपर तो बहुत सारे बात कही जा रही है कि जौनसार क्षेत्र का दबाव ज़्यादा है छात्रों के बीच में, और दूसरी बात यह है जौनसार में मुख्यमंत्री को काले झंडे दिखाए गए, उनका कार्यक्रम था वहाँ पर, और सीबीआई की आप मांग कर रहे हैं, तमाम चीज़ों की मांग कर रहे हैं, बॉबी की रिहाई की मांग आप लोग कर रहे हैं, तो आप क्या मानते हैं कि जो वो कह रहे हैं कि हम सारी मांगे मान रहे हैं, उसके बावजूद भी धरना प्रदर्शन खत्म होने पर नहीं आ रहा है?
कौन सी मांग मान रहे हैं? वो तो कोई भी मांग नहीं मान रहे हैं। देखिए, सख्त कानून क्या बनाया है?
उन्होंने सख्त कानून बनाया है जिसमें
देखिए, एक एक वो हमारे अध्यक्ष को रिहा नहीं कर रहे हैं, उस पर उस पर अंड संड धाराएं लगा रखी है, उसे बाइज्जत बरी नहीं कर रहे हैं, क्या मांग मान रहे हैं वो? वो तो बेवकूफ़ बना रहे हैं, पब्लिक का बना रहे हैं, हमारा बना रहे हैं, सबका बना रहे हैं। परसों रात को एस डी एम मैम थी, डी एम मैम थी, और आपके बार काउंसिल के मेंबर थे, और आपके बार एसोसिएशन के सेक्रेटरी थे, इन सबने ये कहा, सी डी ओ मैम थी, इन सबने ये कहा कि आप यहाँ से ये ख़त्म कर दीजिए, जो आप संघर्ष कर रहे हैं यहाँ पे, जो आप बैठे हुए हैं, इसको आप यहाँ से शिफ्ट कर दीजिए, बॉबी भी शाम को आ जाएगा, सारे के सारे शाम को आ जाएंगे। उसके बाद वो बेल पेपर लाते हैं, बेल पेपर पे वो नौ बंदों के नाम पहले पेपर पे लिखते हैं, चार के दूसरे पेपर पे लिखते हैं, पूरे तेरह बंदे दिखाते हैं। उसके बाद बॉबी का नाम भी उसमें है, बॉबी पंवार का ग्यारहवें नंबर पर उन्होंने नाम दिखाया उस दिन,
बॉबी का नाम नहीं, ठीक है,
उसका नाम भी दिखाया। उसके बाद वो बोलते हैं कि सब ठीक है। हमने कहा कि हमें, हम एक शर्त पे छोड़े, एक शर्त पे यहाँ से उठेंगे, अगर बॉबी भाई को हमारे यहाँ से एक जो टीम जाएगी आपकी, उसके साथ हमारे चार बंदे जाएंगे, एक मीडिया जाएगा, हमारी वहाँ से वीडियो कॉल पे बात की जाएगी। उसके बाद जब बॉबी भाई ये बोलेंगे कि यहाँ वहाँ से उठ जाओ तो हम उठ जाएंगे। उन्होंने कहा ये नहीं हो सकता, तो हमने कहा कि अगर ये नहीं हो सकता तो हम यहाँ से नहीं उठेंगे, बॉबी भाई जब हमारे बीच में आएगा उसके बाद ही हम यहाँ से उठ पाएंगे। उन्होंने सबने ये आश्वासन दिया और उसके बाद पता चलता है कि छः बच्चों को केवल उन्होंने बेल दी है और वो भी उनको जिनके पेपर है दूसरे दिन, पेपर के लिए तो बेल उसको भी दी जाती है जो कैदी है। उन छह बंदों के केवल उन्होंने नाम दिए हैं, बॉबी भाई का उसमें कहीं नाम ही नहीं है। अगर ये उच्च अधिकारी हमारा ऐसा बेवकूफ़ बना रहे हैं तो उनसे आप क्या उम्मीद कर सकते हो? वो हमारा बेवकूफ़ बना रहे हैं, पब्लिक का बना रहे हैं, मीडिया का बना रहे हैं, सबका बेवकूफ़ बना रहे हैं, पूरा सिस्टम के सिस्टम करप्ट है।
अगर ये सब लोग छूटते हैं और आप फिर सड़कों पर आते हैं, अ, सरकार को डर है कहीं ना कहीं फिर आप दोबारा से एग्रेसिव होकर सड़कों पर आएंगे।
देखिए, ये लोग छूटते हैं, क्या ये छूटेंगे? आज नहीं तो कल छूटेंगे, हम तब तक यहाँ बैठे हुए हैं। और जब ये छूटेंगे तो हम सड़कों पे भी आएंगे।
फिर भी सड़कों पे
वो सारा का सारा बॉबी भाई का जो भी आगे का शेड्यूल होगा वो बॉबी भाई तय करेगा। हमारा सीधा सा फंडा ये है कि बॉबी भाई जब हमारे बीच में आएंगे उसके बाद जो बॉबी भाई का स्टैंड होगा हम उनके साथ होंगे। मोर्चा उसके बाद बॉबी भाई संभालेंगे।
आपको डर नहीं लगता? रात में भी यहाँ पर नाम लिख के लेके गए अधिकारी और आपको कहा गया है कि दूसरी जगह शिफ्ट किया जाए, आपको यहाँ से ये हटा दिया जाए क्योंकि यहाँ पर कामकाज ज़्यादा होता है, तो आपको डर नहीं लगता आप सब लोगों के ऊपर मुकदमा लिखा जाएगा, नौकरी ज़िंदगी भर मिल नहीं पाएगी? ऐसी बातें अधिकारी रात कह के गए हैं आप लोगों को।
देखिए, कल ये प्रशासन आया था, इन्होंने सबके नाम दर्ज करे हैं, वीडियोग्राफी करी है उसके साथ। फिर हमने पूछा ये किस चीज़ के लिए हो रहा है, तो उन्होंने कहा जब भी कोई आंदोलन होता है तो हमें ये पता होना चाहिए कि इस आंदोलन में कौन-कौन प्रतिभाग कर रहे हैं, कौन-कौन बैठे हुए हैं, क्योंकि तुम्हारी सेफ्टी की जिम्मेदारी हमारी है। उसके बाद वो फिर आते हैं, फिर कहते हैं कि तुम्हारे नाम एड्रेस हमारे पास सब कुछ है, तुम्हारे ऊपर हम ये धारा लगाएंगे, वो धारा लगाएंगे, तुम्हारी ज़िंदगी खराब हो जाएगी, कभी कैरेक्टर सर्टिफिकेट नहीं बन पाएगा, क्योंकि जॉब के लिए भी पुलिस वेरिफिकेशन होता है, तो तुम उलझ जाओगे बहुत ज़्यादा, इसलिए अभी मान जाओ। मतलब पहले वो हमसे जानकारी लेते हैं, हमारी डिटेल लेते हैं, उसके बाद उसी पे हमको चेतावनियाँ देते हैं। तो आप क्या उम्मीदें कर सकते हैं प्रशासन से? हमने कहा हमें कोई दिक्कत नहीं है, हमें डर, देखिए डर हर एक बंदे के अंदर होता है, लेकिन उसकी एक लिमिट होती है। डर, डरता आदमी तब है जब वो गलत कर रहा है। हम शांतिपूर्ण रूप से बैठे हुए हैं, हम ना कानून, कानून का विरोध कर रहे हैं, ना हम किसी प्रकार का उल्लंघन कर रहे हैं, हम तो अपना शांति से बैठे हैं। कोर्ट परिसर से भी हम अलग है, कोर्ट परिसर को हम डिस्टर्ब नहीं कर रहे हैं। हम तो आज भी अंदर ही है, हम पाँच दिन से अंदर है, अंदर से बाहर नहीं जा रहे हैं। जो दिक्कत हो रही है वो प्रशासन से हो रही है, वही है सड़कों पे। हम तो अंदर बैठे हैं, हमारे जो सहयोगी है उनके साथ भी उन्होंने गलत अफवाहें फैला रखी है बाहर कि वो अंदर आपको सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, आपको आने नहीं दे रहे हैं। हम कैसे आने दें? ये चार आदमी अपने घुसा के यहाँ पे सारा का सारा जो माहौल ही बिगाड़ देंगे। किस किस बेस पे हम अंदर लाएं? तो जब तक बॉबी भाई नहीं आते, हम जो अंदर बैठे हुए हैं हम अंदर ही बैठे हुए हैं। बाकी जो हमारे सहयोगी हैं वो या तो सड़कों पर है या जेल में है, उपद्रवी हमारे सहयोगी नहीं है।
ठीक है, तो आप देख सकते हैं एक बार मेरे साथ में वीर कश्यप जी हैं, एक बार खड़ा होकर दिखाइएगा कि यहाँ पर जो तमाम लोग बैठे हैं और जो यहाँ पर धरना स्थल पर है, ये ये जो स्थल है उत्तराखंड की एक पहचान में सब लोगों के आता है, क्योंकि ये शहीद स्मारक है और शहीद स्मारक पर ये बच्चे इस आगोश में बैठे हैं कि कहीं ना कहीं ये उत्तराखंड की जो शान बान है वो बनी रहे और इस हित से ही ये बच्चे बैठे हैं, क्योंकि पूरा उत्तराखंड का जो लोग हैं आंदोलनकारी है वो सब लोग इनको सपोर्ट कर रहे हैं और ये लोग अपनी लगातार बात रख रहे हैं। कितनी बात इनकी मानी जाती है और कितनी नहीं मानी जाती है, आपको लगातार हम खबरों में दिखा रहे हैं। आप देख रहे हैं SAMACHAR INDIA, खबर से लेकर असर तक।